हाज आपको मैं सिखाने वाला हूँ कि टैलिफॉन पे कैसे बात की जाती है आपको पता ही होगा के मौस्ट उफ हम्मारे फ्रेंड्स के साथ रिलेटिव से साथ टीचिस के साथ सब के साथ किसे बात करते हैं फॉन पे तो उसके सेंडेसे हम इस परकार बोल सकते हैं आप स्टार्टिंग करते हो हाँ तो हलो कौन बोल रहा है अगर आपको इसा बोलना है तो क्या बोलगे आप who is speaking can I talk to Mr. Akshay किया मैं अक्सर के साथ बात कर सकता हूँ can I talk to Raj मैं Raj के साथ बात कर सकता हूँ तो आपको can I talk ऐसा words का भी यूज कर सकते हो then is Sonia available कि Sonia वहाँ पे है आपको ऐसा पूछना तो किसा बोलोगे is Sonia available या कोई भी नाम हो आप नाम अपने तरीके से बदल सकते हो then अजकल क्या चल रहा है तो इसको English में क्या बोलेगे WhatsApp क्या बोलेगे WhatsApp आप सब लग WhatsApp यूज करते हो ओके वो WhatsApp है मगर यह क्या है WhatsApp क्या चल रहा है फिर आपको फोन थोड़ी दर के लिए हॉल्ड में रखना है तो क्या बोलोगे हॉल्ड लाइन प्लीज क्या बोलोगे हॉल्ड लाइन प्लीज then हाँ मैं आपको थोड़ी दर के बाद कॉल करूगा अगर यह सा आपको English में बोलना तो आप बोल सकते हो I'll call you later I'll call you later आपको थोड़ी दर के बाद कॉल करूँगा और आप काफी लंबे समय के बाद किसी को मिले हो और उससे बातचीत करके आपको अच्छा लगा है तो आप क्या बोलोगे Nice to hear you Nice to hear you ओके और लास्ट में कॉल का end करते हो तो मैं ऐसा बोल सकते हैं तो यह जो संटेसी से आज ही अपने फ्रेंड्स को फोन लगाए और ऐसा ही इंग्लिश में उसके साथ बात कर जिए कौन-कौन से संटेसी जाद रखने आपको पदा है न Hello, who is speaking Can I talk to Mr. Akshay? Is Sonia available? What's up? Hold line, please I'll call you later Nice to hear you And thank you for calling तो ऐसे ही इंग्लिश के सेंटेसी आप यूज करो रूटिन में और टेलिफॉन को अच्छी तरीके से इंग्लिश में बात करना स्टार्ट करो और अगर आपको एक वीडियो अच्छा लगा है आप इसको सेर करो और अपने फ्रेंड्स को भी बोलो कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू